ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स के लिए हिंदी के लिए कुछ इंपॉर्टेंट होते हैं अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। ये बोर्ड परीक्षा में कम से कम दो से तीन मार्क्स के हर एक बोर्ड में पूछे जाते हैं, चाहे आप किसी भी बोर्ड के हो, एमपी, यूपी, बिहार, राजस्थान, जिस भी बोर्ड के स्टूडेंट हो, हर एक बोर्ड परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं 25 ऐसे आपको इम्पोर्टेंट अनेक शब्दों के लिए एक शब्द बताने वाला हूँ, जिनको अगर आप याद कर लेते हो तो ये आपके लिए बोर्ड परीक्षा में एकदम रामबाण की तरह काम करेंगे। फ्रेंड, इनकी पीडीएफ फाइल मिल जाएगी आपको व्हाट्सएप ग्रुप पर, जिसकी लिंक मिल जाएगी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहां पर जाकर के आप ज्वाइन कर सकते हो। पहला क्वेश्चन है, जिसकी कल्पना न की जा सके उसे कहते हैं हम अकल्पनीय। जो कहा न जा सके वह कहलाता है अकथनीय, और जिसका कोई शत्रु पैदा न हो उसे कहते हैं अजात शत्रु। फ्रेंड्स, अगर आप सोचते हो हिंदी विषय बहुत सिंपल विषय है और आप लास्ट मोमेंट पर एक महीने के अंदर पूरी तैयारी कर ले हो, आप बिल्कुल गलत सोच रहे हो। आज से ही आपने टाइम टेबल बना लीजिए, हिंदी सब्जेक्ट को डेली 15 मिनट से लेकर के 30 मिनट का समय रोजाना दीजिए, तभी आप हिंदी सब्जेक्ट में पूरे 100 मार्क्स लेकर के आओगे। और यही एक ऐसी सब्जेक्ट है जो आपके परसेंटेज में अच्छा इजाफा कर सकती है या आपकी परसेंटेज को गिरा भी सकती है। चौथा क्वेश्चन है, जो जाना ना जा सके उसे कहते हैं अज्ञेय, जिसको कोई जान नहीं सकता, जिसके आगमन की कोई तिथि नहीं होती, तिथि निश्चित न हो वह कहलाता है अतिथि, जिसकी तुलना न हो सके उसे कहते हैं हम अतुलनीय, और जो आंखों से दिखाई नहीं देता वह कहलाता है अदृश्य। सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, इनको नोट कर लीजिए। बोर्ड परीक्षा 2021 में आप परीक्षा देने जा रहे हो हिंदी के पेपर की, तो इन सारे क्वेश्चंस को नोट कर लीजिए फ्रेंड। जिसका अनुभव न किया जा सके अनुभूत कहलाता है, जिसकी उपमा न हो अनुपम कहलाता है, पृथ्वी और आकाश के बीच का स्थान होता है अंतरिक्ष कहलाता है, जिसकी आशा न हो अप्रत्याशित कहलाता है। इसके बाद देखिए, जो सबके मन की बात को जानता है उसे कहते हैं हम अंतर्यामी, और जो कुछ नहीं जानता वो कहलाता है अज्ञानी, और जो मापा न जा सके अपरिमेय कहलाता है। क्या कहते हैं उसे? अपरिमेय। वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है ये। जो पीने योग्य ना हो अपेय कहते हैं उसे हम। जो कम बोलता है अल्पभाषी कहलाता है। अपनी हानि स्वयं करने वाला उसे कहते हैं हम आत्मघाती, और जिसका संबंध आत्मा से हो आध्यात्मिक कहलाता है, और जो क्षमा करने वाला होता है क्षमाशील कहलाता है। जो घृणा का पात्र होता है घृणित कहते हैं। जो छुपाने योग्य हो उसे गोपनीय कहते हैं। जो पदार्थ घुलने योग्य होता है वह घुलनशील कहलाता है, और लंबे समय तक जीने वाला व्यक्ति होता है वो चिरंजीवी कहलाता है। तो यहाँ पर मैंने आपको टोटल 24 इंपॉर्टेंट अनेक वर्डों के लिए एक शब्द बताए हैं, जिनको अगर आप याद कर लेते हो तो हिंदी के पेपर में आपके दो नंबर बिल्कुल कंफर्म 2021 की परीक्षा में हो जाएंगे। ये दो नंबर आपके लिए रामबाण का काम करेंगे, आधा परसेंट बढ़ा देंगे आपका। तो फ्रेंड, आज की वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद।